Hello student, welcome to my YouTube channel excellent success group. तो स्टूडेंट आज हम डिस्कस करेंगे क्लास सिक्स में math NCERT exemplar chapter number two geometry. Example number ten दे रखा है, is A B C D of figure two point three a polygon. जो हमें A B C D figure दे रखी है, क्या ये पॉलीगन है? इफ़ येस, यदि हाँ तो what is the special name of it, तो इसका नाम क्या होगा? तो देखो पॉलीगन होने के लिए क्या कंडीशन होनी ज़रूरी है। पॉलीगन होने के लिए फिगर क्या होनी चाहिए? पहली बात सिंपल होनी चाहिए, दूसरी मेड बाय लाइन सेगमेंट, यानी लाइन से बनी होनी चाहिए, कोई कर्व लाइन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और थर्ड कंडीशन जो हमारी है वो है क्लोज होने की। थर्ड कंडीशन है क्लोज होने की। तो ये लाइन सेगमेंट से बना है, क्लोज भी और सिंपल भी है, तो इसे हम पॉलीगन कह सकते हैं, ठीक है। यहाँ लिखोगे जो हमारा क्वाड्रिलेटरल, अब इसमें चार साइड हैं तो इसे हम कहेंगे क्वाड्रिलेटरल। इसका जो स्पेशल नेम होगा क्वाड्रिलेटरल होगा। तीन साइड वाले को ट्रायंगल कहते हैं, चार वाले को क्वाड्रिलेटरल, पांच वाले को पेंटागन, छः वाले को हेक्सागन। इस तरीके से इनमें नाम दिए जाते हैं। क्वाड्री मतलब चार साइडों वाला, ठीक। तो यहाँ क्या लिखोगे, A B C D is a simple, ठीक है, made by line segment, made by line segment and closed figure. So ABCD is a polygon, ABCD is a polygon. और अगर ये पॉलीगन है और इसका नाम क्या होगा? इसका नाम होगा ABCD is a quadrilateral, is a quadrilateral, ठीक। ये हमारा एग्जाम्पल नंबर टेन यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब हम डिस्कस करेंगे example number eleven. Example number eleven में बोला है इन फिगर 2.4, ये जो फिगर है B C D E is a square, B C D E ये नीचे क्या बना हुआ है, एक स्क्वायर बना हुआ है। And three D shape has be been formed by the joining the point A in the space. जो पॉइंट ए है इनको सभी के साथ ज्वाइन कर दिया गया है, जिससे क्या बन गई, एक तरीके से थ्री डी थ्री डी शेप बन गई है। इसकी जो A space with the vertices B C D E, ठीक है। Name the three D shape and also its vertices, edges and face. इस फिगर का नाम बताना है, कितने वर्टिसेस हैं, एजेस हैं और फेस हैं, वो हमें यहाँ पे बताने हैं, ठीक। तो देखो इसका जो बेस है ना वो क्या है, एक तरीके से स्क्वायर है, ठीक। और सारे वर्टिसेस जाके पॉइंट एक पे मिलते हैं। अगर ऊपर सभी पॉइंट एक ही कॉर्नर पे जाके मिले तो उसे हम कहेंगे पिरामिड। तो स्क्वायर बेस वाला क्या है, एक पिरामिड है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, स्क्वायर पिरामिड।
स्क्वायर पिरामिड क्लियर अब हम इसके पार्ट के नाम बताने हैं। वर्टिसेस वर्टिसेस वो होते हैं जहाँ पर किसी शेप की दो या दो से ज़्यादा साइडें आके मिलती हैं, उन्हें वर्टिसेस कहते हैं। तो देखो ये एक, दो, तीन, चार, सारी आगे ए पे मिलती है तो एक तो वर्टिसेस ए हो जाएगा, दूसरा बी बी पे कौन मिलती है? ई ई बी ए बी और सी ई बी हो जाएगा ई हो जाएगा सी हो जाएगा और डी हो जाएगा। ये तो हो जाएँगे इनके वर्टिसेस ठीक है? दूसरा बोला है एजेस एजेस का मतलब आप ये समझ सकते हो इनकी दीवारें, जो दीवारों के कॉर्नर पॉइंट होते हैं ना, जैसे दो दीवार होती है, पहली दीवार ये और दूसरी दीवार ये, जहाँ पर आगे एक दूसरे से ज्वाइन करते हैं। जैसे मान लो आपको मैं ऐसे समझाने की कोशिश करता हूँ कि जैसे मैंने शीट लिया ना, ये पहली दीवार है, दूसरी दीवार है, ये दोनों आगे इस दीवार में मिलती है तो इस दीवार को क्या बोलेंगे हम? एजेस बोलेंगे। तो इनकी जो दीवारों के कॉर्नर होंगे वो देखो ये कौन होगा। पहली दीवार तो ए बी हो जाएगी तुम्हारी, ए बी, दूसरी ए सी, तीसरी ए डी, चौथी ए ई हो जाएगी। तो चार तो हमें ये क्लियर नज़र आ रही है। इनके अलावा और कौन कौन सी दीवार होंगी? एक देखो ये बी ई, ये भी एक दीवार होगी, बी सी ये भी एक दीवार होगी, सी डी और डी ई, ये वो सारी दीवारें हैं जो एक दूसरे के आगे ज्वाइन करेंगी। जैसे मान लो यहाँ पर हमारे जो ट्रायंगल है और स्क्वायर बेस है, बी ई पे आगे आगे मिल रहे हैं ना दोनों दीवारें, और इस वाले पे देखो जो हमारा ट्रायंगल ए बी सी नज़र आ रहा हो आपको, और यहाँ पर बी सी है, दोनों दीवारें यहाँ पे आगे मिल रही हैं इस वाले पे, तो वो हमारे एजेस होते हैं। तीसरा आता है फेस, ठीक है। अब फेस का मतलब है जैसे कि मैंने यहाँ पे एक शीट ली है, इस शीट की आपको जो साइड नज़र आ रही है फेस नज़र आ चाहे स्क्वायर हो, ट्रायंगल हो, रेक्टेंगल हो, स्क्वायर हो, कुछ भी हो सकता है, वो इसका फेस कहलाएगा। तो पहले तो इसका ग्राउंड फेस देखो कैसा है, बी ई डी सी, या फिर ऐसे भी ले सकते हो बी सी डी ई, एक फेस तो इसका ये हो गया पहला फेस। दूसरा फेस बेस तो बना दिया। अब इसके पीछे वाले देखो, ये वाली जो पूरी दीवार है कैसी ट्रायंगुलर शेप में है, ए बी ई, ये हो गया इसका दूसरा फेस। तीसरा फेस ए बी सी, ये पूरी दीवार, ठीक। फिर ये होगी, फिर अगली ए सी डी, ये वाली दीवार ए सी डी, उसके बाद A D E, A D E, ये चौथी दीवार और ये पांचवी दीवार, कुल मिला के इसमें पांच दीवार है, यानी कि पांच फेस हो जाएंगे इसके, ठीक। ये हमारा एग्जाम्पल नंबर इलेवन यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब हम डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व।
ट्वेल्व में बोला है write the measure of smaller angle formed by hour and minute hand of the clock at seven o'clock. सात बजेंगे तो घड़ी में कितने कौन से एंगल बनेंगे। Also write the measure of the other angle and also state what type of angle these are. और ये एंगल किस तरीके के होंगे ये हमें बताना है। तो देखो घड़ी में बज रहे हैं सात, तो पहले मैं आपको घड़ी बना दूं और यहाँ पे एंगल दिखा दूं किस तरीके से बनेंगे। यहाँ बारह, छः, नौ, तीन, एक, दो, चार, पाँच, सात, आठ, दस, ग्यारह। अब सात किस तरीके से बजते हैं? छोटी सुई तो हमारी होती है सात पे, और जो बड़ी सुई होती है वो किस पे होती है? बारह पे। तो एक एंगल तो हमारा यहाँ बन रहा होगा और दूसरा एंगल हमारा यहाँ बन रहा होगा। हमें दोनों एंगल यहाँ पर बताने हैं। तो पहले ये छोटे वाले एंगल बताए थे, ठीक है। इसे मैं नंबर दे देता हूँ एंगल नंबर फर्स्ट और एंगल नंबर सेकंड। तो हमें एंगल मेजर करना है। तो देखो हमें पता है कि पूरा एक सर्कल जो होता है ना, इसे बोलते हैं कंप्लीट एंगल। कितने डिग्री का होता है? 360 डिग्री का। और हमारा पूरा घड़ी का एक चक्कर भी है ना, अगर मिनट के हिसाब से लगाया जाए, ठीक है, टोटल यहाँ पे 12 नंबर है और एक 12 से एक के बीच में होते हैं 5 मिनट, ठीक है। तो पूरे कितने मिनट है? 60 मिनट है। अगर मैं बोलूँ एक मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनता है एक मिनट में, तो 360 में डिवाइड कर दो 60 का, एक मिनट में बनते हैं 6 डिग्री का एंगल। डिवाइड देने पे यहाँ लिखोगे in one minute make angle, एक मिनट में एंगल बनता है 6 डिग्री का। तो 7 से लेके 12 के बीच में कितने मिनट होते हैं? 7 से 8 के बीच में 5 मिनट, 10, 15, 20, 25, 25 मिनट होते हैं। In 25 minute make angle. 25 minute में कितने डिग्री का एंगल बनेगा? 25 गुणा में 6, 150 डिग्री का एंगल बनेगा। अभी जो 150 डिग्री का एंगल है, 90 से बड़ा बड़ा 180 से कम है, इसीलिए इसको क्या बोलेंगे? ऑब्ट्यूस एंगल बोलेंगे। ऑब्ट्यूस एंगल क्यों बोलेंगे? क्योंकि 90 से ज़्यादा और 180 से कम है। पहला एंगल तो आ गया हमारा कितना डिग्री का? 150 डिग्री का। दूसरा एंगल निकालना है अगर हमें सेकंड वाला, तो मैंने अभी भी आपको बताया पूरा चक्कर होता है 360 का, ठीक है। इसमें से अगर हमने ये वाला एंगल माइनस कर दिया, दूसरा निकालना है तो 360 में से फर्स्ट वाला हटा दो, दूसरा वाला एंगल निकल के आ जाएगा। 360 में से माइनस कर दो 150 को, तो 0 1 2, 210 डिग्री। अब ये तो 180 से ज़्यादा हो गया, 180 से ज़्यादा है बट 360 से कम है, तो इसे बोलते हैं रिफ्लेक्स एंगल, रिफ्लेक्स एंगल। और इसी के साथ हमारा एग्जाम्पल नंबर 12 यहाँ पे कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।